नमस्कार भाई लोग, BlackSheep Academy आपका वेलकम है। तो ऐसा बात है कि हमारे Maa baap हमको चूना लगा रहे हैं और आपको मैं प्रूव करके दिखाता हूँ क्यों। ओके, क्योंकि क्या है ना कि वो लोग, उनको भी खुद नहीं पता होता कि अच्छा क्या होता है, बुरा क्या होता है। तो वो लोग सिर्फ अपने Maa baap के इशारों पे चलते जा रहे हैं, नाचते जा रहे हैं और हमको भी नचाते जा रहे हैं, नचाते जा रहे हैं। ना उसमें ना उनका फ़ायदा है ना हमारा फ़ायदा है। अब देखो, अब हमको पढ़ाई जब कराते हैं तो कितना एक्सपेंसिव होता है ना, कितना पैसा जाता है उस पढ़ाई में। हम्म? अभी समझो आपको आई ए एस पे करना है, ओके, तो आपको मिनिमम दो, दो ढाई लाख लगता है, ओके, इसके लिए, अ, पढ़ाई के लिए, ओके, आई ए एस के लिए। फिर आपको आर्मी का ये कराते हैं, उसमें भी कितना पैसा जाता है। ये सब पैसा किसके लिए जा रहा है? ताकि आप ज़िंदगी भर जी सको। लेकिन ज़्यादातर यूथ को क्या चाहिए? हमको जियो चाहिए, हाँ, हमको चिल मारना है, हमको ज़िंदगी जीना है। अगर वही पैसा आपकी ज़िंदगी में लगा दें तो आप, उनका क्या प्रॉब्लम है? मतलब चलो तुमको पाँच हज़ार दो महीने का, ओके, इससे कम पड़ेगा हमेशा। कितना, मतलब एक, एक साल में साठ हज़ार जाएगा, ठीक है, मान लो वो भी ज़्यादा से ज़्यादा। घर पे रहोगे, घर का खाना खाओगे तो आपका कुछ नहीं जाएगा। उनको क्या चाहिए, Maa baap को क्या चाहिए? वो तुम्हें घोड़ा बनाना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि तुम्हें कंट्रोल करें और तुम्हें ब्लैकमेल करें। उनका मेन चीज़ क्या है कि ब्लैकमेल करना। उनको ब्लैकमेल करना पसंद है आपको, इसलिए वो लोग, हम लोग ने इतना पैसा डाला तुम्हारे इसमें, उस ये हम कितना मेहनत करते हैं तुम्हारे लिए। तो उनका वही ऑब्जेक्टिव है कि वो आपको हमेशा हमेशा के लिए ब्लैकमेल करना चाहते हैं ज़िंदगी भर, ताकि आप उनके लिए कमाओ। हम्म? और अगर आप आई ए एस बनोगे गलती से, इतना, इतना पैसा डालने के लिए ये लोग रेडी है, क्यों? क्योंकि उनको, उनको भी पैसा मिलेगा ना। उनको क्या लगता है कि तुम black में कमाओगे, तुम पैसा खाओगे, बट fact इज़ कि उनको आपसे कोई परवाह नहीं है। उनको सिर्फ खुद की देखनी है, उनको सिर्फ ये देखना है कि उनके बुढ़ापे में कौन उनका ख्याल रखेगा, बस that is the only thing that they want. तो इत-, ऐसा है कि जितना भी पैसा, ओके, जितना भी पैसा वो लोग आप पे खर्च, खर्च करने के लिए तैयार है या किसी से कर्जा लेने के लिए तैयार है, उनसे आप पूछो कि अगर आप मेरे ज़िंदगी पे आप मेरे खर्च करना चाहोगे तो मैं तैयार हूँ, तो मैं तैयार हूँ, छोटी मोटी नौकरी कर लूँगा, मुझे ज़्यादा कुछ चाहिए, नहीं चाहिए, ओके। आपको ये भी बोलते हैं आपके शादी पे वो लोग ईजिली बीस लाख खर्च करने के लिए तैयार हैं, ओके। मैं भी शौक हो गया, मुझे क्या लगा था कि, अ, मैंने बैंड बाजा बारात देखा था तो मैंने, मुझे लगा दो तीन लाख पाँच लाख, लोग दस लाख डालते हैं, पंद्रह लाख डालते हैं, वो तिजोरी में पूरा खजाना लूट लूट खत्म करते हैं। किस बात के लिए? किस बात के लिए? तुम्हारी शादी के लिए? तुम चाहते भी हो क्या शादी? इतनी ब-, इतनी छोटी सी तुच्छ बात है ये कि हमको शादी करनी है, फिर हमको बच्चे करने, तुमको करने की ज़रूरत नहीं है। तुमको जियो छोड़ के कुछ नहीं चाहिए, मैं लिख के देता हूँ। खाना, ओके, थोड़ा बहुत व्यायाम, हाँ, थोड़ा बहुत जियो, बस जियो ना जिंदगी। क्या है ये नाटक क्या? और ये जो पैसा है जितना भी तिजोरी में पड़ा है उनको कहिए कि तिजोरी में ही रखें, ओके, और आपको पाँच दस हज़ार महीने का दे, बस। उसके अलावा अगर आपको कुछ करना है वो ठीक है, लेकिन अगर आपको कुछ नहीं करना है तो इन चीज़ों के बारे में सोचिए, शादी के बारे में सोचिए, ओके, बच्चों के बारे में सोचिए और नौकरी के बारे में सोचिए। क्या आपको इन चीज़ों की ज़रूरत है? हम कितना ही खा लेते हैं भाई, और हमको कितना ही ज़रूरत है। ये अगर इस ये चीज़ छोड़ के अगर आप माँ बाप को समझाएं और वो फिर भी चाहते हैं कि आप नौकरी करो, फिर भी चाहते हैं कि आप बच्चे निकालो, तो वो आपसे कुछ मांग रहे हैं, वो कुछ ज़्यादा ही मांग रहे हैं आपसे, और वो आपको इस्तेमाल कर रहे हैं। इतना सिंपल सिंपल सी बात है, ओके। अपने आप को इस्तेमाल मत होने दो और इसके ये फिगर्स के बारे में सोचो और इसमें आराम से आराम से आप गांव में ज़िंदगी बिता सकते हो। मुझे दे दो, मैं बिता लूँगा यार। तो बस उतना ही सिंपल है। जो भी पूंजी है अपनी ज़िंदगी में डालो, हाँ, अपने काम में नहीं, क्योंकि काम करने से क्या होगा? अगर तुम सच में चाहते हो तो ही करो, लेकिन अगर तुम नहीं करना चाहते हो तो मत करो ना। ये शादी, ये सब बच्चे, ये बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बस इंजॉय करो life को।